Hey guys, welcome to my YouTube channel So guys, आज बारत के परदानमंत्री नरेंदर मोधी दवारा बारत के अंदर Indian Post Payment Bank लोंज कर दिया गया है So guys, आज की स्वेडियो में मैं आपको बताऊँ कि IPPB क्या है? Indian Post Payment Bank क्या है? आप इसके अंदर अकाउंट कैसे ओपन करवा सकते हो? इसका benefit क्या है? इसके आपको फाइदे क्या होने वाले है? और यह और बैंकों से कैसे अलग है? So guys, अगर आप इस Indian Post Payment Bank के बारे में जाना चाते हैं So इस वेडियो को सुरू से लेकर आखरी तक सारा देखीगा So let's start So friends, अब हम हैं Indian Post Payment Bank की official website के उपर और यहां पर इन्होंने डाल रखे हैं इसके benefits So मैं बताने वाला हूँ इससे आपको क्या फाइदे होंगे और आप इसको कैसे open करवा सकते हो? So guys, आप इसके अंदर अपना saving account open करवा सकते हो साथी में आप चाहे तो इसके अंदर अपना current account open करवा सकते हो यह आपका account बिल्कुल free में खुल जाएगा और यह आपके घर के अंदर भी खुल जाएगा So यह payment bank इसलिए open किया जा रहा है कि जिस village के अंदर कोई bank नहीं है वहां तक भी bank पोच जाए यह एक PNB का agent के रूप में काम करेगा इस गाओं के अंदर या फिर जिस जगह के पास या फिर जिस जगह के अंदर कोई bank नहीं है तो यह वहां पर भी अपनी सेवाओं को ले कर जाएगा यह एक PNB के agent के रूप में काम करने वाला है आप चाहे तो इसे किसी city के अंदर भी खुलवा सकते हैं यह हर सेर और हर गाओं के अंदर उपलब्द हो जाएगा यह दिसंबर तक बारत की सबी जगहों के अंदर available हो जाएगा इसके अंदर आपको interest rate saving account के उपर 4% per annum आपको मिलने वाला है इसके अंदर आपको कोई minimum balance रखने की कोई जूरत नहीं है नहीं इसके अंदर आपको कोई statement के लिए आपसे रूपे चार्ज किये जाने वाले है नहीं आपको इसके लिए कोई quarterly account statement के लिए यह सब भी फरी होने वाला है इसके लिए जो आपके SMS होंगे SMS alerts वो भी आपको बिल्कुल फरी में मिलने वाले है अगर आपको किसी और बैंक के अंदर खाता है तो वहाँ पर आपको charges देने पड़ते हैं SMS alerts के बट यहाँ पर आपको बिल्कुल फरी SMS alerts मिलने वाले हैं बट इसके अंदर आपको कोई loan नहीं मिलने वाला है इसके लिए आपको किसी third party के पास जाना होगा और साथ ही में इसके अंदर आपको बीमा भी नहीं मिलने वाला है बट यहाँ पर आपको किसी third party के साथ आप agreement कर सकते हैं यह एक PNB के agent के रूप में काम करने वाला है इसके अंदर आपको फरी account opening मिलता है यह आपके घर के अंदर ही यानि की जो डाकिया है वो आपके घर आकर ही इसे फरी में open कर जाएगा सिरफ आपको अधार card की जूरूत पढ़ने वाली है उसके साथ ही यहाँ पर यह आपका बिल्कुल फरी होने वाला है और यहाँ पर आपको micro ATM card मिलने वाला है साथ ही में आप इसे payment कर सकते हो अपने बिल बर सकते हो इसके अंदर आपको mobile banking की यहाँ पर facility मिलने वाली है आप यहाँ पर utility payment कर सकते हैं यहाँ पर आपको सभी चीजे मिलने वाली है और साथ ही में यहाँ पर आपको unlimited cash deposits and withdrawals मिलने वाली है तो यह post payment bank की official website है यहाँ पर अगर आपका एक लाग से ज़्यादा balance हो जाता है तो वो आपके पोजा के अंदर चला जाएगा यानि कि post office saving account के अंदर वो चला जाएगा अगर आपका एक लाग से ज़्यादा balance हो जाता है तो यहाँ पर आपको जो बाकी बैंकों के अंदर सेवाइं मिलती हैं वो सभी सेवाइं इस बैंक के अंदर भी मिलेंगी और यहाँ पर आपको काफी सारी चीजे जो बाकी बैंकों के अंदर चार्जस लगते हैं यहाँ पर आपको फरी में मिलने वाली है यहांद कि इस अकाउंट का benefit उन लोगों को ज़्यादा होने वाला है, जिस गाउंच के अंदर कोई bank नहीं है जिए अपनी सेवां को उस गाउंच के अंदर भी लेकर जाने वाले है जिस गाउंच के अंदर कोई bank नहीं है। और साथी में एटल पेमेंट बैंक के बारे में सुना होगा इसी तरह से है ये पोस्ट ओफिस पेमेंट बैंक और ये भारत का सबसे बड़ा बैंक है और अगर आप इसे ओपन करवाना चाहते हो तो आप इस नंबर के उपर कोल करकर यहां पर ओपन करवा सकते हो आप इस फीचर्स सभी बैनिफीट सभी फायदे वो सभी मिलने वाले हैं और ये आपका अकाउंट जीरो बैलन्स के साथ ही ओपन हो जाएगा तो गाईस ये था पोस्ट ओफिस पेमेंट बैंक अगर आप इसके बारे में कुछ और पूछा चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं ठैक्स पूर वाचिंग